यो व्हाट्सअप गाइस, स्वागत है आप सभी का एक नई gta 5 की एपिसोड में, जिसमें हम लोग करने वाले हैं अपनी महिंद्रा थार को फुल्ली तरीके से अपग्रेड। मुझे पता है गाइस आप लोग सोच रहे होंगे कि मैं इतनी जल्दी अपनी थार को क्यों अपग्रेड कर रहा हूं, तो इसका जवाब आपको comment में पिन वीडियो में जरूर मिल जाएगा। एंड आप लोग उस वीडियो को देखकर दोबारा आना इस वीडियो पे एंड comment करके जरूर बताना कि मैं अपनी थार को अपग्रेड क्यों कर रहा हूं। तो गाइस बिना टाइम वेस्ट किए हुए मैंने फटाफट से बेनी से बात भी कर लिया है एंड बेनी ने मुझे तुरंत बुलाया है कि वो अभी फ्री भी है एंड मेरे को ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा बेनी के शॉप पे जाने में। ऑल राइट गाइस, तो मैं यहाँ पे बेनी के शॉप पे पहुँचने ही वाला हूँ एंड आप लोग को पता ही है कि आज वाली वीडियो में हम लोग क्या करने वाले हैं। तो मैं फटाफट से अपनी गाड़ी को यहाँ पे पार्क कर लेता हूँ एंड फटाफट से बेनी से मिल के बात कर लेता हूँ कि बेनी भाई आप कितना टाइम लगाओगे मेरी गाड़ी यानी कि महिंद्रा थार को अच्छे से मॉडिफाई करने में। लेकिन भाई यहाँ पे तो मेरे को बेनी दिख ही नहीं रहा है। रुको अभी एक काम करता हूँ, मैं फटाफट से बेनी को कॉल कर लेता हूँ। राइट गाइस, तो मैंने यहाँ पे बेनी को कॉल कर दिया एंड बेनी बोल रहा है कि मैं पाँच मिनट रुको, मैं दस मिनट में आता हूँ। अरे भाई साहब ये बेनी है क्या? और ये भाई ये कौन सी गाड़ी लेके आता है यार बेनी भाई? हर बारी जब भी इससे मिलने आता हूँ भाई ये कुछ नया ही गाड़ी लेके आता है भाई। पता नहीं यार, हम मेरे से ज़्यादा तो मेरे को लगता है भाई यही कमा लेता है भाई, मॉडिफिकेशन कर करके गाड़ियों का ये अच्छा खासा पैसा कमा लेता है भाई। ये बताओ, हम एक महिंद्रा थार लिए भाई, इसी को मॉडिफाई कराते कराते फिर से इसी को पैसे दे रहे हैं भाई। मेरे को तो इसका बिजनेस काफ़ी अच्छा लग रहा है यार, ये तो बंदों की गाड़ी मॉडिफाई कर करके कर करके उनसे ही ज़्यादा अमीर हो जाएगा यार ये बंदा। आप लोगों को तो पता ही है पूरी सिटी में बेनी से अच्छी मॉडिफिकेशन कोई नहीं करता एंड मुझे लगता है बेनी को इस बात की काफ़ी ज़्यादा अब घमंड हो चुकी है, क्योंकि गाइज देखो आपको पता ही है कि मुझे कितनी ज़्यादा इमरजेंसी है अपनी महिंद्रा थार को मॉडिफाई कराने में, लेकिन भाई यहाँ पे बेनी मेरे से एक महीने का टाइम मांग रहा है एंड ये बात बेनी को काफ़ी ज़्यादा अच्छे से पता है कि मैं अपनी गाड़ी किसी और से मॉडिफाई करा ही नहीं सकता, इसलिए ये बात का मेरे को लगता है ना वो काफ़ी ज़्यादा फायदा उठाता है यार। लेकिन अब क्या ही कर सकते हैं भाई, बेनी अपना दोस्त है, अपना भाई जैसा है, तो भाई चलो यार इतना टाइम ले लो। एंड फिर जब मैंने उसकी गाड़ी की चाबी मांगी तो मुझे ये खटारा गाड़ी की चाबी दे दी, क्योंकि वो कह रहा है कि ये जो रेड वाली गाड़ी जो आप लोग को दिख रही है ना वो उसको आज डिलीवर करना है, इसलिए वो मेरे को ये वाली गाड़ी की चाबी नहीं दे सकता। भाई ठीक है यार, चल बेनी अभी तो तेरे हाथ में ही सब कुछ है भाई, अभी तो तू जैसा मॉडिफाई कर दे वही अपने लिए बेस्ट रहेगा। खैर कोई बात नहीं गाइस, अभी अपने को आना है एक महीने के बाद पूरे, एंड फिर देखते हैं गाइस ये कौन सा सरप्राइज देता है अपने। गाइज मुझे बिल्कुल भी आइडिया नहीं है कि बेनी आज मेरे को दो दिन ही बाद क्यों इतनी जल्दी कॉल करके बुला रहा है एंड वो बोला है कि भाई जल्दी इमरजेंसी है फटाफट से आ जाओ। ऑलराइट गाइस, तो मैं यहाँ पे बेनी के गैराज पे पहुँच चुका हूँ एंड मैं यहाँ पे क्या देख रहा भाई, ये तो मर्सिडीज़ की सिक्स एक्स सिक्स है मेरे हिसाब से एंड ये तो मेरी ड्रीम कार थी यार ऑफ रोडिंग के लिए, इससे अच्छी तो कोई हो ही नहीं सकती। भाई साहब ये क्या गाड़ी लेके आया बेनी, एंड अगर ये मेरे लिए होगा ना तो भाई मेरे लिए इससे बड़ी खुशी की बात एंड न्यू ईयर का इससे बड़ा सरप्राइज और कुछ हो ही नहीं सकता। मैं फटाफट से चलो यार बेनी से कंफर्म हो लेता हूँ। क्या बात कर रहा है बेनी, ये वाली गाड़ी तूने मेरे लिए ही मंगवाई है एंड वो मेरी महिंद्रा जो थार थी उसका क्या किया तूने?
अरे माइकल जो मेरे एक कस्टमर है ना, उनको महिंद्रा थार काफ़ी ज़्यादा पसंद है एंड तेरे को मर्सिडीज़ काफ़ी ज़्यादा पसंद है, इसलिए मैंने सोचा कि क्यों ना तुम दोनों की कारें एक दूसरे को एक्सचेंज कर दिया जाए एंड तुम लोग दोनों इससे काफ़ी ज़्यादा खुश हो जाओगे, इसीलिए मैंने सोचा क्यों ना तुम्हें सरप्राइज़ कर दिया जाए ये मर्सिडीज 6X6 से। तो मेरे तरफ से माइकल तुम्हारे लिए ये एक सरप्राइज़ गिफ्ट रहेगा।
अरे बेनी मेरे भाई, तू मेरे लिए इतना सोचता है यार, थैंक यू सो मच मेरे भाई। चलो गाइज मैं अब फटाफट से चलता हूँ इसकी टेस्ट ड्राइव करने। एंड गाइज आप लोग फटाफट से comment करके नीचे जल्दी जल्दी बताओ कि मैं बेनी को न्यू ईयर में क्या सरप्राइज गिफ्ट दूँ ताकि वो भी बहुत ज़्यादा खुश हो जाए। तो फटाफट से नीचे comment करना है, वीडियो को लाइक करके चैनल को जल्दी जल्दी Subscribe कर दो।